नमस्का दोस्तों सब्सक्राइब फिर्षाप सक्सेस क्लासेश में जैसा कि हम लोग वीजे नाइस का टेस्ट रीज शुरू करें थे टेस्ट नमबर ये टू था जिसमें हम लोग ने अभी तक 25 करने का टार्गेट है जिसके हसाब से जब तक हमारा एक्षाम होगा तक हम लगबग 20-22 टेस्ट वीजन के कम्प्लीट कर लेंगे तो आप पेशेंस थवासा रखें रोज थवासा करके हम लोग आगे बढ़ेंगे और चीजों को थवासा डिटेल में जो की एक्स्प्रेंट के होता है उसको आप बैट के पेपर की तरह लगाईए और फिर उसके बाद चोए कि एनालिटिकल वीडियो यह वाला देखिए और समझे कि कहां पर आपकी गलतिया हुई है और कौन सा इस्टेट्मेंट जो की सब्सक्राइब कर लें और चैनल के साथ जोड़िया है तो देख सब्सक्राइब कोविड नाइंटिन हमार महामारी के निवारण ही तु आरभी आई द्वारा निवन में से कौन से उपाय किये गए है पहला स्टेट्मेंट आपका रेपोरेट में कमी शेकेंड रिवर्स रेपोरेट में विद्धी थर्ड रेड के भुक्तियान पर अधिस् पैसा बना रहे लोगों के पास अधी सद्रीक पैसा आता रहे जिससे लोग अपनी खरिदारी या जोड़ते पूरी करती रहे तो इसमें सबसे पूछे यह तीन और चीज़ बाती कहीं गए इसमें से कौन सा सही बताने है ऑप्शन एक एक और दो बी है केवल दो और तीन सी पैसे लेते हैं और लोन देने के लिए उस पर उन पर कुछ ब्याज लेता है जो मार्केट है यहां पर पैसा आपका आएगा तो इस फोज़े से जो कि आप देखोंगे मार्केंट पैसा आएगा तो यह उप्चन एक से है शेकंड जो रिवर्स रेपोरेट का उल्टा इसमें क्या होता है कि RBI जो कि उधार लेती है बैंकों से ठीक है तो क्या पैसा मार्केंट रखेंगे नहीं वह आर्बियाई को अपना सारा पैसा देखकर जो कि ज्यादा ब्याज से अपना इंकम करेंगे तो अगर रिवार्स रिपोरेट में विद्धी होता है तो मार्केंट में पैसा काम आएगा तो इसका मतलब कि यह तो कोईड-19 का जो म सब्सक्राइब करेंगे जैसे आप कार लोन होगा घर लोन होगा यह सब चीज़ा है या पर किसी कंपनी का कुछ बैंकों से लोन है तो वह छे मां के लिए रुका गया था अर्बिया तो इसका जो श्रही अप्शन है दोस्तों वह आपको को और सी शेकेंड वाला गलत है ठीक है कोशन नमर्ट टीशन नेक्श को चलते हैं कोशन नमर्ट टीशन आपसे लॉबिंग के संदम में बात कर रहा है आपको पहला इस्टेट्मेंट कर यह दबाओ समुद और नीती निर्माताओं को अपने पक्ष में निर्ड़ाय लेने क अपको स्टेट्मेंट पढ़ते हैं यह पहला इस्टेट्मेंट चाहिए यह दबाओ समुद आएक निती निर्माताओं को अपने पच्छ में जिससे लॉबिंग क्या होता है लॉबिंग के जड़ी कोई बिजनेस मैंने कुछ समुद कोई किसान समंदी समुद है कोई विश ओपने प्रक्षिम नोंनी गोसे की कानुन में नहीं बनाए घृत रहता है तो पहला स्टेट्मेंट प्रधाम मंत्री का कारेकाल पांच वर्षक होता है दूसरा समिधान या प्रवधान करता है कि लोक सभा में बहुमत दल के नेता को प्रधाम मंत्री के रूप में राष्टपती दौरा नियुक्त किया जाएगा तो जो हमारा ऑप्षन गलत है तो जो हमारा ऑप्षन गलत है दो कि यह पर तीन है है नहीं तो यह अलब कड़ी आगए अब बचाए एसीडी दूसरा देखो पहला देखो जो इस्टेटमेंट है परधामंति का कारेकाल पांच वर्ष का होगा ठीक है परधामंति का कोई टर्म से निधायत ही नहीं है परदाम प्रेशिडेंट के परशाथ परसाद प्रध्य भी होंगी तभी ठीक है तो इस अधार पर जब तक इनको बहुम्मत प्राप्त है सदर में तब तक यह जो कि अपने प्रधाम नहीं प्रदाप्त होगा प्रेसिट्टेंट इनको हटा देंगे तो इनका कोई ऐसा टर्म्स निधायन नहीं कि 500 होगा तो यह गलत है तो एक भी ग की मिथान प्रवधान नहीं किया गया स्मीधान में ऐसा कहीं लिखा नहीं क्यों क्या क्यों प्राप्त ड्राप्त हो गाहां प्रदा मंतरी राश्पति करता तो इस अधार पर जो एक राष्ट पते ना कि ऐसा सम्मिधार में कहीं एज सच लिखा है कि ऐसा होगा तभी ठीक है जहां-जहां समस्दी पढ़ा लिए आप देखो कि वहां-वहां यह मिथड यूज होता है तो इस अधार पर देखोगे तो बड़ा हिध्यान से इसमें पढ़ना था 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 त्री की कोशन था तो पहला दूसरा तीनों स्ट्राइट में बात कर रहा है ठीक है कि के समद्ध में देखते पहला इस्टेटमेंट क्या करें आप से यह बेंकों का NPA में बदल चुके रिड की वसूली ही तो उधा करता हूं दोरा बंदक रखी गई संपतियों को सीधी निलामी करने का अधिकार परदान करता है ओके सेकेंड कह रहा है आपको अधिनियम यह जो सर्फेसी एक्ट है सहकारी बेंक को पारुपीत नहीं होता है इसको आपको त्यान देना ठीक है तो आई बताए कि दूनों स्टेटमेंट सही है पहला ऑप्शन क और दो दोनों डिय कोई नहीं ठीक है तो अगर आप इसको देखो तो जो पर इस्टेटमेंट वान है बिल्कुल सही है सर्फेसी एक्ट को इसी लिए लाए गया था जो एन्पिय दो जा दो के तर इसको लाएगा कि जो एन्पिय बढ़ रहे हैं उनके रिजॉलूशन के लि बैठा कि उस कमपणी को संचारित करने का काम करते हैं या उस कमपणी की रूल एगूलेशन जो भी अपने नियंग आपके काम है वो सब आपने हाथ में ले ले लेने लिटा है जो कह रहा है कि यह जों को लिए और लागव thy द्यान को पर भी लागव पर दिख नहीं इसको जो रेगूलेट करता है रग यह कि सरकारी बेंकों को रेगूलेट करता है तो हमां शेकर निश्ट कोशन नमर्थ 30 काफी अच्छा कोशन है ऐसे कोशन जो को यह पिए सी में आपशा देखने मुलते हैं पुछ कुछ कमेटी दिए गए दिनेश को स्वाम सुधासर डiai pancati देखो यह जो तीनों समीथी न यह चुनावी सुधासर समधित है ठीक है चैक्छा गोस्वामी सम्निति हो चैह वोरा समीथी चक्राइब करता है उन्होंने उन्होंने क्या उप्षवामी जो समुभी राज्यदोरा धन जो भी राजनितिक दल्व अपना उनको पैसा राज्य दौरब क्योंकि दिखपिस्व कोई यह प्यूण था उनके पास पैसे ज्यादा है नंको फंड ज्यादा मिलता है चुल्हाओं बहुत भरपूर चैनल करते बहुत फैसे खर्च कर पाती है इसलिए इसलिए आपका आ चौनिख सम कर आथे इसलिए enrich दूसरा देखो जो वहरा समीति आती काफी इंपोर्टेंट केस था जो राजनिती का अपराधी करड़ बढ़ रहा था किमिनालिजेशन हो रहा था पॉलिटिक्स का उस पे जो कि इन्होंने जो कि अपना कोछ रिपोर्ट पस्तूत की हैं कि इसको कैसे रोका जाए और जो उनके शाड़गाट को रोकने के लिए ठीक है और जो तंखर समीति है थर्ड यह जो कि निर्वाचम बीधी में कुछ सुधार करने के लिए इन्होंने जो कि रिपोर्ट देती तो तीनों किसे समद्धी तेनों आपका चुनावी सुधार से समद्धी चलते में नेक्स्ट को उच्छे 249 एक तरह दिल्ली उच न्याले का गटन किया गया ओके सेकेंड करें किसी केंसासरी परदेश के उच न्याले के गठन हितु समिधान संसोधन की आप सकते होती है आपको सायूत्त बताना है क्या वहला अप्शन है कि वहल एक सेकेंड भी आपका शी ऑप्शन है द जो शंसासरी पर से दिल्ली है जो आपका डिल्ली है इसकी वीधान सभाह होगी और जो कि इसमें एक सीएमबी होगा ठीक है इसके लिए जो कि आपका आर्टिकल 239 डबल ए लाए गया तो ना कि इसके लिए कि यहां पे एक हाइप उट होगा ठीक है इसलिए हमारा स्टेट् का दर्जा देने के लिए स्थापना करना है तो उसके लिए जो है कि आपको संसोधन करने की आउशकता नहीं है आप बल्कि एक एक्ट है उस एक्ट के तहर जो कि हाई कोट की स्थापना की जा सकती है ना कि इसके लिए आपको समिधात सवस्थन करने जुरत है तो पहला गलत है दूसरा भी गलत है तो इसका शहीं होगा ऑप्शन दी चलते नेक्स्ट क्वेशन नमर 32 देखो क्या करें में से किन प्रश्थितिओं के कारण मंत्री परिशत को प्रात्याग पत्र पतना पड़ता अगंश चिछ सब्रक खाह सदंद और धन्यवात परार्श्थन न वाइत होने पर्योग है में धन विध्यक के पारित नहुने पर नीचे देगी उट का सई परियोकरना है आप आप्शन ए है केवल एक और दो बी है एक और तीन सी है दो और तीन डी है वन टू तरी तो देखो जो परहाई स्टेट्मेंट करें जी हां बिल्कुल सही है कि अगर लोग सबह में अविश् अब सब्सक्राइब कोई नेया स्ट क्षेटेब करते है ँरुव। सब्सक्तर फॉय इविश्त करते हैं थी जो अधिक गसोर्त के सब्सक्रार के केन सरकार दोरा लिखी गई सब बाते होती है तो क्या होता है अब इस स्पीश को पूरी राष्टपती को थांक्स बोलने के लिए एक मोशन ला जाता है जो रूलिंग पार्टी होती है उसके दोरा अगर जो कि यह जो मोशन होता है थैंक्स वाला मोशन यह जो कि सिंपल मेजोर्टी से पास होता है अगर रूलिंग पार्टी सिंपल मेजोर्टी से इस चीज को जो कि लोगसभा नहीं पास कर पाते हैं इसका मतलब क्या होता है सदन में नहीं है जब किसी के पास एक सिंपल मिजुर्टी भी नहीं वह सदन में तो वह जोएकि रूलिंग पर्टी नहीं बन सकता थीक है लोगषभा में बहुमत नहीं पृत्वे तो आपके यह सी वजह से जो कि अगर धन्यवाद परस्ताओं पायत नहीं होता है तो क्या होता है आपको मंती पषिशत को जोगी त्याग पत्र देना पड़ता है तो वान टू दोनों सही है तो आप्शन भी कड़ गया हमारा सी कड़ गया ए और डी बचे थर्ड देखो लोग सब अगर इसको नहीं पास कर पाती तो सरकार पास मेजरेटी नहीं बहुमत नहीं है इस वजह से जोगी बंती पषिशत को त्याग पत्र देना होगा तो ऑप्शन डी हमारा यहां पर सही हो जाता है ठीक है चलते अपने फ्राफट से नेक्ष्ट कोशन की तरह कोशन नमर थर्टी ठीक है पहला इस्टेटमेंट आपसे पूछ रहा है उनकी जो यह उगेता है उसके संबन में इस्टेटमेंट नमबर वन पूछा है वह पूर्व से ही केंद्र या राज सरकार के अंतगत किसी सरकारी शिवा में कारेड़त नहीं होना चाहिए ओके सेकेंड करा उसे एक अध सब्सक्राइक है तो यहां जो तीनों स्टेटमेंट है बिलकुल सही है तीन के तीनों सब्सक्राइब किसी केंद्र या राज में २हीं होना चाहिए उसे कंच पांच वर्ष का अनुबह होना चाहिए अधिवक्ता के रूमें और हाइकोड द्वारा रिकमेंड किया जाना टीक है इन ही अधाप पर फो की उनको जो की नुक्त किया जाता है उमेद आपको समय में आ रहा होगा अर्द्यकों जो जीला नियाधिस होता है इनको को कौन नियुक्त करता है राज़िपाल जो हमारी गवर्नर होते हैं वही जो है कि इनकी नियुक्ति पधुन्ति सेवा सरति यह सब जो को निदारित करते हैं तो चलो फटा-फट से देखते कोशन नंबर 34 34 आपका ग्राम नियाले के संबंद में बात कर रहा है ठीक है अच्छा कोशन कर आएं बोल लाया की पहला है कि इसकी इस्ठापना सब्समंदित राज-बिधान सभाओं की विध्यों के मद्यम से की जाती हो के सकेंड स्टिय्मेंट कर है इनके प्टा से नहीं नयाई दिकारी राज्यसरकार दोरह उच्य न्यायले के प्रमत्स से निउक्त किया जाते है करता है तो इसकी स्थापना समझे राज विधान सभाव की विधियों से मादव किया जी नहीं ऐसा नहीं है एसा नहीं कि राजिब बीदी बनाएगा तब इसके इस्थापन होगी जो इस्थापन होती है एक सी स्थापना होती है पहला होती ग्राम नेनई एक्ट 2008 जो कि कि जाती है इसा नहीं कि इसके लिए राजविदान सभा को जो की लॉल आनी पड़े को बीधी मनानी पड़े तब होगा ठीक है इसी एक्ट के तर जो की ग्राम नहीं पता होता तो भी और एक अगर शेवर होता तो भी हम अपने अंशा पर पहुंच जाए तो दूसरा देख लो इसके पि परद्रगी की संदब में अनिता यह क्या है यह आपसे पूछा है आपका एक डेडियो टिलिस्कोप है जिसे अल्टरा हाई एनर्जी कॉस्मिक रेज न्यूट्रिनों का पता लगाने है तो उप्योग किया गया है ओके बी आपसे पूछा कहरा है कि एक उपग्र जिसे आर्गर्टिक में हीम के पिगलने की दर को मापने है तो लांच किया गया ओके शी कहरा है एक उपकरण जिसका गुरुत्तवा कर परशर तरंगों का पता लगाने है तो उप्योग किया जाता है ओके डी कहरा भायत का पर्थम मानो द्रिश मानो सद्रिश रोबोट ओके तो जो अनिता है यह और आपकर शही है यह एक रेडियो टिलिस्कोप है जिसे अल्ट्रा हाई एनर्जी कॉस्मिक रेज न्यूट्रि अंटीना है जिसे जोगी इसके दोरा इसको लाए गया था नासा के दोरा इसको जोगी स्थापित के गया था और यह एक रेडियो टिलिस्कोप है यह ध्यानकना ठीक है कोशे नमबर 36 की तरब चलते हैं को भारत मार्केट यह दो बाद मार्केट के संदर में आपको निर्मन तक आप औरती सिंकला में अद्यों पांत यानि एंड टू एंड सिवाएं परदान करता है जिसमें घरेलियों डियुवरी भी सामील है ठीक है तो देखो इसमें कि आपका पहला इस्टेरिमेंट बिल्कुल सही है जो भारत मार्केट यह एक राष्टी कामश बजार है जो कि सम अखिल भारती बैपारिश रंग जो है एक आपका सी ए आई टी कांफेडरेशन आफ आल इंडिया ट्रीडर्स ठीक है इनके दरा जो कि इसको लाएगा तो थर्ड वलमाई स्टेट्मेंट गलत है पहला दूसरा सही तो जो सही जाएगा आपको अप्शन एस होगा ठीक है चल इसको आप सोफो रिपोर्ट सोफो रिपोर्ट को जो कि यूएन एपी और एफ यानि ऑप्शन ए सही है इसको जो कि यूएन एपी और एफ ओ द्वारा रिलीज कियाता है यह दो वर्ष में एक बार रिलीज होता है यह वाला रिपोर्ट और यह ध्यान दो अभी जो 2011 से लेकर 2020 का टाइम डाइन चला यह जो एक दसक है इसको यूएन ने यूएन ने जो कि जै भीविता दिवस य अब ही खतम होने को आ गया है खतम मौल में स्थोई गया दो जाई किस चल लाए तो आप कहा सकते हो कि यह भी एक इंपोर्टेंट है आपको पता हुए कि किसके दौर इसको डिक्लियर के गया था यूएन के दौरा ठीक है तो इसका अब चलो फ्रवर चलते नेक्ट कोशन न मन conception 38 कह रहा है कि केनरी मंति परिशत के संभन्द में आपको साइक बताना है ठीक है स्थ्कांड कंसल पनिस्टर जो है पहला इस्टेटमेंटि कह.. समिधान में मंति परिशत की संख्या संदी कोई सीमा निधायbersτη की गई है और संतान व्य समिद्धान अधिनियम्दार या वंद किया गया कि संसाथ कि किसी भी सतन का सदस जिसे दल बदल का अयोगी खोषित किया गया है क्या यह नाईटीज चेटमेंट के थुरूप बोला गया है यह आप से बोले और दूसरा पहला श्रीन बोला कि क्या मोच्व जो पहला हमारा उजिनार कंस्टिटीविशन मना था उसमें मंति परिशत की संख्या निधारी निधारी निकी गई थी ठीक यह दो बाते ध्यान देजिए को आपको शही उत्तर चुनना है पहला स्टेट्मेंट है केवल एक बी यह केवल दो सी एक और दो दो डी ए न तो एक न त 91 आमिंटमेंट Ad Secretarynant रिधायर और इसमेंट के तहथ बोलागी अगर कोई सदस जो कि दल बदल नियम के जरीयें जो कि MP बनने की योग नहीं है तो वह मंत्री नहीं बन सकता मंत्री के पत से भी मंत्री पत के लिए अयोगी खूशीत हो जो चुट परधां मंतरी के दुस्ता वाली राष्टी एक ताप परिशार आश्टा इंस्ट कौशन कौशन लोग सामीर होते हैं पहला केंदरी मंत्री दूसा लोगसभा राजशभा दोनों के विपक्ष निता थर्ड करें राज सभी राज्यों वह किन्सासिर पदेशों के मुख्ष मंत्री ठीक है तो आपको शही उत्तव चुनना आप्षन है केवल एक बी है केवल दो और तीन केंदरी मंत्री भी होते हैं लोगसभा राजशभा के विपक्ष। के होते हैं एक सब्सक्राइब और कि बना रहे और कि हमाये देश में जो की भाई चाहरा यह जो की भाव बना रहा है जैसे दंगेंगे होते हैं और है इन सबको रोका जाए इन सब के प्रभा को प्रभाव को कम किया जाए इसके लिए आपका गठन की आ तो जो सहरी अस्थानी निकाय राज्ञ के लिए एक अधिनियम गठित किया गया है क्वेशन 40 क्या कर रहा है कौन से सहरी अस्थानी निकाय राज सरकार के एक अधिनियम दौरा गठित किया गया है तो पहला है चाहनी भूट को सेकेंड टाउन इरिया कमिटी को थर्ड पोर्ट ट्रेस्ट इसमें से देला अपको पूछा सही उत्तर बताना है ऑप्शन है केवल दो तीन भी है एक और दो सी है केवल तीन डी है केवल दो तो देखो जो आपका च्छावनी भूट है ठीक है यह क्या होता है नगपालिका के परसार्षनशान संबंदी जो की बोड होता है जिसका गटन किया जाता है जिसको की च्हावनी अदिनियम 2006 के तरह कि केंद्र सरकार दोरा गठित किया बंद्रा केंद्र यहिhouse. मिनिस्ट्री होती है उनके अंतरगात जो कि ये कार्यरत अपना कार्य करता है ठीक है तो इसे जो कि आप देखो जो च्छावनी बोड़े इसे जो कि राजी सरकार दोरा गठी नहीं किया जाता है तो हमारे एक कोला स्ट्रिट्मेंट करते तो बी ऑप्शन मारा कड़ियागा ठ कि राजी सरकार जो है की जो स्टेट गॉवर्ण्नेट नहीं की सबढ़ा करता है, और यह सब चीजें, जो Посलम हे में करते हैं तो कुछन 1 कि यह क्यान है सब्सक्राइब सेकनल continued हूं से निमन किन प्रस्ताओों को पाइद को किसी मंप्री की निंदा कि पहला हूं से था थर झ्ध्यानल कर्षाड पृस्त हो आपको साय उत्य चुनना है किसी मंत्री का निंदा किया जा सकता है कैसे किया जा सकता है मालोग कोई मंत्री है ठीक है उसने जो कि ही कोशिच को चपाने की कुशिच की ठीक है इस संदर के होगा यह जो संहसित की निंदा कर लंगन खाए और नाम से पता चलता है जगаг ठीक है इसंदर की आती है निंदा परश्टा होता है किसी एक मंत्री के भीद हनुकर पुरे मंतिर परिश्रत के भिद्र लाया जा सकता है ठीक है उनके जो उन्होंने पॉलिशी मनाई या जो उन्होंने काम किया उसके अच्छी नहीं रही है जिससे नुक्सान हो गया है तो उनकी उसकी निंदा करने के लिए पस्ताओ लाया जाता है तो थर्ड वला स्टेटमें लाया जाता कि इस पर जो कि चर्चा की जयी और पर उन्मत्री संदम मे tyre निवस्टोस ंस करा है एक बटत तीन्सृत से जो की स्थानि निकायों के सलौ इन्सर दोर निवाचित होते ते ऐसा प्रेट्मेंट कह रहा है क्या यह सही है सेकेंड कह रहा है एक बाटे छे सदा से कम सकम तीन वर्शों से इसनाथ तक रहे और राज में निवास करने वाले व्यक्तियों दोरा निवाचेत होते हैं क्या यह सही है आप से तीन श्क्राइवं आपको सही तर्प कि पूछ रहा है ठीक है चलिए देखते हैं तो आपशन एए के वाल एक बी है कि वाल एक एक यह और दो सी एक डूरती टीन ठीक है तो आप देखो पहला स्क्राइव जो है इसमें कहरा है कि एक बटेत तीन स्थानी निकारों से चुने जाते हैं ठीक है जो यह पहला इस्टेटमेंट बिल्कूल सही है एक बटे जो जो की राज बिधान परिशा दोगा जिस राज में वहां पे उसका एक बटे तीर मेंबर कहां से अस्थाई निकार जिसे नंगर पाली का गया जिला पंचाय दोगा और भी जो पहला आपका स्थेटमेंट सही है सेकेंड गलत जो यहां पर जो यहां पर जो की बिधान सभा जो एम एले होते हैं यहां से जो की एक बटे तीन सदा से जो की चुने आते हैं ठीक है यहां पर लोग सब्सक्राइब कोई काम नहीं होता है यह ध्यान अफना तो तीन वाला भी गलत है तो इसका जो सही एंसर को ऑप्शन एक केवल एक सही हो जाएगा ठीक है चलते अपने नेक्स्ट कोशन की तरफ प्रादिकरण का गठन होगा अधिकरण मता ऑथालिटी की ग आपका पहले स्ट्रेट्मेंट संसत को है राष्ट्रपती को राज्य विदामंदल को आपको सही उत्तर चुनने हैं ऑप्शन एक एक और दो दोनों सी एक और तीन डी है केवल दो तो देखो यहां पर जो है कि अगर के जैसे संसत समद्धिक कोई निर्वाचान है उसमें को आपको यह अथार्टी नहीं देगे तो जाहां आप यह गलत जाएंगा और यह वह गलत जाएंगा तो इसका जो सही एंसर होगा एक और तीन ठीक है और अप्शन सेश का सही हो जागा लेकिन ध्यान अभी तक कोई ऐसा अथा ऑथार्टी जो कि गठित नहीं किया जैं मतलब कुछ विवाद सामने आया नहीं जिसके लिए गठित करना पड़े हमें ठीक है दोस्तों यह जो अथार्टी गठित होती है अपका यह जो कि आप देखोगे समिधान क्या जो आर्टिकल नंबर 323 भी है इसके तहर जो कि इस अथार्टी को गठित करने का अधिकार दिया गय होना चाहता है कि आप कितने अच्छे सा कोई चीट को इमेजिन करके समझ सकते है ठीक है तो यदि भायत में प्रत्याश निवाचम प्रडाली को फर्ष्ट पास्ट दी पोस्ट यानि सरवादी गोट पारने वाले की जीत प्रडाली के समानुपातिक पतिदिनिदिव से पर प्रत्याश निवाचम प्रडाली में ठीक है ठीक है तो क्या प्रडाम सबसे अधीक होने की समभावना है पहला है यह आपका कह रहा है कि जो राजजितिक दल है ठीक है समाज के विभीन वर्णो को सरकार में अधीक प्रतिनन्यी प्रस्ट त if इस में जीन सबसे जाता है ठीक है चाहे मूं 20 वोट पाया हो तो अगर इसको हटा कि हम अगर परपोर्शनल रिपरजेंटेशन लाते हैं तो क्या होगा ऑप्शन बिल्कूल सही है कि राजनितिक दल मतों के अनुपात में सीटे बढ़ जाएंगी ठीक है जो भी पार्टी जिदना वोट पाएगा वह से अधाया पर उसको सीटे मिलेंगी इसने 40 परशन पाया तो जिदने भी सीट होगा 60 परशन शीट जोगे एक मिल जाएगा और उसका जोविस सीट चारीस परशन हो वह बी को मिल जाएगा तो इस हदार पर देखो गे तो यह तो सही है एस है बी देखो समाज के विभीन वर्गों को सरकार में अधिक पते देने कि तो मिले का जी हां यही सही है कि विभीन वर्ग जिजो पार्टि अब score के वर्गों के बढ़्या अहीं हो यह को पार्टियों को डिना वोट मिलेगा उस परं उसकां सीट मिलेंगी ठीक है तो इसमें ढब देखो जो जिदने सीट होग यह पहुत्त है ना बुए साथ नहीं इंग एक विलिए टी सर्कार के लिए अधिक संख्या में बहुत अली कर्वंदन हो सकते अब इस आधि दर्फ इस में तो रही है यह थाई जो यह अच्छी तो समझस्ट आपको इसको अच्चन रिपर्शन रिपर्जेंटेशन जो है सामानुपातिक पतिए इसमें क्या डिफ्रेंस है तो चलो देखते हैं यह यह देखिए यह आपका फर्स्ट पास्ट डी पॉस्स इस्टम एफपी टीपी और यह रिपर्जेंटेशन पर परपोर्पोर्शन रिपरेजेंटेशन ठीक है प्यार के लो अब तो आप देखो इन दोनों क्या डिफरेंट है देखो एपीटीपी में कहता है सरवादी वोट बिजो पाता है वो जीता है इसको देखो पूरे देश की छोटी छोटी भोगली काईयों में बाढ़ देते हैं जिसे निवाचन चेत्र जीला का जाता है ऐसा भारत में होता है आपको पता ही है इसमे इसमें जेसे हमारे इंडिया बह께 साइब लड़ याथ चईसा कई परतीक दिदी चुने जा सकते हैं चाहना थरड क्या करिए हम तरदाता फिर फिर पर यहीं को प्राफ्ट के अनुपात से अधिक या कम सिटे विधाइका मिल सकती है जितना उनको वोट पराता है FTP में जोरी नहीं कि हो सकता है मालों कोई candidate है जिसने 40% वोट पराप्त किया हो ठीक है लेकिन मानके जो कोई candidate A है जिसने 30% वोट पराप्त किया हो कोई candidate B है जिसने 40% वोट पराप्त किया हो ठीक है कोई candidate और भी है जो इसने मानके जो 20% पराप्त तो अमेदवार थे जित लिया हो सकता है डिटस के जिास राप्त करने बाद भाद विकिर ऌटरा काक मग्ण से तोनों हो सकता है कि यहां प्रूज क को प्रातर उटर किने पास है। एक हर पार्टी को प्राथ मत करन पात में विदायका में सिट पाथ जितना उसको वोट मिलेगा उसे एदार पर इसको सिट मिलेगा जितना परसंट के दार ठीक है देखो और नेक्स्ट के अंतर है विजय उम्मीद्वार को जोरी नहीं कि वोटों का बहुमत 50% प्लस वन पाई जिस ने 40% वोट पाए वह जीच जाएगा एपकी के इस पद्द्धि में याने यहां पर 50% परस वन की जो सब से यहां पर वोट पाए वह जीच जाएगा लेकिन यहां पर क्या होता है उम्मीद्वार के जो वोट तरह इसको बहुमत आशिर्ण करना जोरी है यह यहां परस है समानुपातिक पतर दिद उसका एक्जाम पहले ठीक है उम्मीद आपको सोज़ाएगा यह डिफ्रेंस आप याद अखना अपसा एक्जाम में यहां सभी कोई दो बैठके होनी चाहिए थर्ड इस्टेट्मेंट करें आप परिश्रत की इस्थाई समीति की अधिश्यता प्रदाम मंत्री करता है ठीक है थ्वाध्यान से पढ़िएगा आपसे पुछाई कौन से आप्चन है केवल एक और दो पी है दो और तीन सी है केवल तीन डी है कोई जो पहला स्टेट्मेंट है कि यह सभी परिश्रत के बादिकार यह गलत है ठीक है यह बाइंडिंग नहीं होता था एक जहां पर गलत कर दो यह उमारा कड़ गया सिकेंड के वर्ष में कमस्रम इसकी तीन बैठके होनी चाहिए ठीक है ऐसा अंतराज परिश्रत के संब्द मे गया तो ब्रहुत हो गया गया अब थर्ड देखो रखो राइश्रत की सब्सहिति के अधर्श्रत करते है जी नहीं इसकी अधर्चिता जो के घृम मंत्री जो हमारे हो मिनिस्टर होते हैं ठीक है वो करते है तो तीन भी गलत है थेसमें ड्रौल उप्शन सहीँ हो जाएगा ह क्योंकि इसकी जो अधिशता है आप देखोगे तो हो मिनिश्टर करते ना कि परधा मंत्री ठीक पर्धा मंत्री नहीं करते हैं चलते नेक्स कोशन कोशन नमर 46 46 कोशन है कि निनम से कौन सी परिस्थितिया किसी राज्यतिक दल को भायत में राश्टी दल के मानेतब देने के लिए परियापत है ठीक आपको बताने कौन सी ऐसी परिस्थिति है इसके तरह आप बता सकते हैं कोई की जो राज्यतिक दल है वह राश्टी दल बनने योग्या है ठीक है पहला स्टेटमेंट आप से कह रहा है वह लोक सभा के साधान निवाचन में 4 सीटे पराप्त करता है अकिनी 4 अथवा अधिक राज्यों में वैद मतों के 6% बत पराप्त करता है ठीक है झेक है इसे कौन सी योग्य त है राश्टी पार्टी का recognition मिल सकता है option नहीं है केवल एक और दो बी है दो और तीन सी एक और तीन डी एक दो तीन तो देखो जो आपका यहां पे पहला सधार जो से निर्वाचर में तीन राज्यों से दो प्रतिसाथ सीटों की बिज़े होur जीसे मालों कोई लोगसाँ का सब्सक्राइब कर मैं होगा तब जाके राष्टी पार्टी पार्टी बनेilla 3 उनॉरॉक मनी स्टेट्मेट गलत है पहला दूसा आम में सही होगा है एक और दो सही है ठीक है पोशन नमबर 47 की तब चलते हैं 47 कह रहा है राज सभा के सदस्यों के कारिकाल के संब्मन्द में आपसे बात कर रहा है ठीक है पहला स्टिट्मेंट है समिधान ने राज सभा के सदस्यों की पदावधी को निधायित किया है इसके एक त्याही सदस्यों परते दूसरे वर्ष से वा निभरित हो जाते हैं आपसे इसमें पूछा कों सा सही नहीं है पूछा है औप्शन ए केवल एक बी है केवल दो सी है एक और दो दो डी है न तो एक न तो दो तो यहां इसको अगर आप ध्यान से पढ़ोगे तो आपक क्या होगा ठीक है और इसमें इसके लिए क्या क्या है जो हमारा आपका है रोपा एक्ट 1951-1951 यानि कि लोग सभाव परती नहीं थी तो अधिनियम 1951 है उसमें यह मेंशन क्या क्या है कि राजश्वा के सदस्यों का जो कारिकाल होगा वो छे वर्ष होगा यह ध्यानक नहीं नहीं है ठीक है और यह जो इस अधार से परते कि दूसरे वर्ष शेवाने बिल्कुल सही है तो हमारा शही नहीं पूछा तो ऑप्षन एक गलत पूछा तो गलत कौन सा इसमें एक और स्टेट्मेंट है तो ऑप्षन हो जाएगा ठीक है चलो नुमर 48 के तब चलते 48 हमारा है निमन में से कौन सब विश्य है शमिधान की ग्यारीवी अनिशूची कंतगत आता है ठीक है आपको बताने 11 सेड्यूल में कौन सब विश्य आता है देखो पहला है क्रिशी शेकेड भूमी सिधारों के कार्णवान थर्ड आपका प्रात्मी को माद्मी विदालेक शिच्छा फोर्त है सावजिनिक वितर पड़ाली फेप आपका विवा और विच्छेद ठीक है ऑप्शन सहीर चुनना है आपको ऑप्शन ए है 124 बी है 234 देखो क्रिशी तो है ठीक है भूमी सुधा के कार्णवान सबंदी जो चक बंदी और यह सब भी है प्रात्मी माद्मी विद्य सेड्यूल हमारा है उसमें जो तीन लिष्ट है तो जो समवर्ती सूची है उसमें जो कि आपका विवा विवा विच्छेद सबंदी प्रवाधान के आगा यह 11 वी अन्यूची में नहीं है ठीक है तो 5 वाला नहीं है 5 जाए आप उसको कट कर दो बाकि यह सब देखो सही है सब्सक्राइब है तो 1 2 3 4 अप्शन 10 का सही हो जाएगा ठीक है इसका जो सही एंसर होगा 48 का वो क्या होगा ऑप्शन डी एक बार हम देख रहते हैं 11 वी अन्यूची में जो कि और क्या कैसे विशाय है एक बाद थोड़ा सा अपना रिविजन हो जाएगा ध्वा दिमाग मे सब्सक्राइब है ठीक है ठीक है ठीक है इसका लावा और देखते हैं और क्या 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 है जो ग्यारिवनी सुची में है सड़के पुलिया पूल घाट जलमार्ग और अन्य संचार साधन और जलमार्ग भी इसी में आता है यह ध्यानखना ठीक है ग्रामीड विद्यूतिकर जिसके अंतगर विद्यूत का वित्रवड भी सामिल है और पान्परिक उर्जया यानि और लगीोगा आती है अलब और समुदाइक आस्तियों का अनुष्ट यह भी है अब यहां देखो लिखा विवा विवा विच्छे संबंदी जो प्रावधान है वह साथी अनुष्ची में सुची तंबत तीन समुष्टी सुची का विशह है ना कि ग्यारियों सुची का चलो फड़ा पर समय यह देख लि अगर ऐसे वर्ड बोला किसी एक ही पर्टिक्लर लोकेशन पर हो भी सकता है पर जोड़ी नहीं के रूप में वर्गी कुरी थे आई तो पहला सही हो जाता है हमारा और जो सेकेंड गलत है यह किवल भारत के भारत में जो कि चंबल नहीं प्यादा है और भी नदियों जाता है जैसे कि आपका गेरुआ देख लो सोन नदी MP में रामगंगा नदी उत्तराकंड में गंड़क नदी है और महा नदी उडिशा में चंबल में भी यूपी MP राष्थान के लिए में जो कि यह पाई जाती है और इसके पेरे जो कि आपका जो घड़िया था इंडिया आप अमारे दिखोगे तो जो सही होगा अप्षन एक वाल एक और स्टेट्मेंट सही हो जाए गाटिक कोशन अबर 50 लास्ट कोशन अमारा यह आज को देखते हैं को नमर्फिटी में निम लिखी बिध्यकों में से किस या किन का संसर में पूना स्थापन करने से पहले राष परिवतन आपको सही उत्त्य बताना है देखो पहला धन बिध्यक है यह आठिकल 108 के तहत है आठिकल 108 में लिखा गया है कि धन्म बिध्यक को प्रस्तूत करने से पूरा राष्ट्पती की उनमतिका उसकता परती है यह तो इस अधाब एक तो सही है नहीं होती है थार्ड को साफ़ाव में परिवतन करने है उसका छेतर चैकर कम बेशिक ज्यादा जो भी करना है उस इनुल राश्टपती की पूरो अनुमती की आउसकता होती है तो आपका जो सही स्टेट्मेंट, ऑप्शन ओका उप्शन सी होगा, वान एंट थ्री, सेकेंड ओलमाई स्टेट्मेंट गलत है, ठीक है, समिधान समस्वर दर में आउसकता नहीं होती है, यह होगे आज हमारे 25 कोशन और स्काइब को चूड़िया है, और धेदें हम पढ़ते रहेंगे, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए,